हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग कला वर्ग का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट का एक सौ छब्बीसवां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट के वीडियोज नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको B.Ed entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएगा 2012 से लेकर 2020 तक का। अगर आप लोगों को इन पेपर्स की फ्री में पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का जो नाम है वो है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग लिंक के माध्यम से ज्वाइन हो सकते हैं। वहां से आप लोग हर एक पेपर्स की पीडीएफ फ्री में बिल्कुल डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट इस प्रैक्टिस सेट को हम लोग सॉल्व करते हैं। आज के इस प्रैक्टिस सेट में जितने भी क्वेश्चंस लगाए गए हैं सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लगाए गए हैं जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो जिन क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट लिख दूं, स्टार लगा दूं, तो उन क्वेश्चंस को आप लोग जरूर से जरूर अपनी नोट्स में नोट कर लीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वेज नहर निम्न में से किसे जोड़ती है, ये आपको बताना है। तो फटाफट बताइए स्वेज नहर जो है किसे जोड़ती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट मिल गया हमें। तो स्वेज नहर किसे जोड़ती है ये आपको बताना है। तो स्वेज नहर जो जोड़ती है वो जोड़ती है लाल सागर तथा भूमध्य सागर को। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और ये भी रचना जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है, अक्सर एग्जाम में रिपीट होता ही रहता है। आईने अकबरी की रचना किसने की थी ये आपको बताना है, इंपॉर्टेंट इसमें भी लिख लीजिएगा आप लोग, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम इस क्वेश्चन को देख रहे हैं तो। आईने अकबरी की रचना जो की गई थी वो की गई थी अबुल फजल के द्वारा। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Very very most important question है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन किस शहर से शुरू हुआ था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगातार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें लगाए गए हैं। तो फटाफट बताइए आप लोग, भारत छोड़ो आंदोलन किस शहर से शुरू हुआ था? फटाफट बताइए भारत छोड़ो आंदोलन किस शहर से शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो शुरू हुआ था वो हुआ था अहमदाबाद शहर से। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कब शुरू हुआ था? 1942 से। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और कभी-कभी डेट भी पूछ लिया जाता है, तो 9 अगस्त आपको याद रखना है। 9 अगस्त 1942 को जो है भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, लाल बाल पाल में बाल कौन थे? लाल बाल पाल में बाल कौन थे ये आपको बताना है। तो लाल बाल पाल में जो बाल थे वो थे बाल गंगाधर तिलक। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, पार्किंसन रोग से निम्न में से कौन सा अंग प्रभावित होता है? उस अंग का नाम बताएं जो पार्किंसन रोग से अंग जो है प्रभावित हो जाता है।
तो पार्किंसन रोग से जो अंग प्रभावित होता है वो प्रभावित होता है मस्तिष्क। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भागीरथी एवं अलकनंदा नदी किस राज्य में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भागीरथी एवं अलकनंदा नदी जो है किस राज्य में स्थित है? तो ये है उत्तराखंड राज्य में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बात यहाँ पे हो रही उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की कैपिटल आपको जरूर पता होना चाहिए। उत्तराखंड की जो कैपिटल है वो है देहरादून, महाराष्ट्र की मुंबई, मध्य प्रदेश की भोपाल और उत्तर प्रदेश की लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है ये भी आपको याद रखना है। तो लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे स्थित है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन प्रत्यक्ष कर है? प्रत्यक्ष कर आपको बताना है इनमें से कौन सा है, आयकर या उत्पाद कर या बिक्री कर या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें हम प्रत्यक्ष कर की बात करें तो यहाँ पे जो आयकर दिया गया है ये आपका प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स, आज के वीडियो का जो लाइक का टारगेट है वो है 200 का। अगर मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगा करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और मुझे पूरी उम्मीद है कि आज आप लोग 200 प्लस लाइक ज़रूर से ज़रूर करेंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, राज्य विधान परिषद का मुख्य कौन होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इसके यानी कि राज्य विधान परिषद के जो मुख्य होते हैं वो होते हैं सभापति। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। रेल किसके शासनकाल में चलाई गई थी? कई बार आप लोग इस क्वेश्चन को पढ़ चुके हैं। तो रेल जो चलाई गई थी किसके शासनकाल में चलाई गई थी? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चलाई गई थी अठारह सौ तिरपन में, ठीक है। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कहाँ से कहाँ तक चली थी ये? तो मुंबई से थाने के बीच चली थी, टोटल 34 किलोमीटर चलाई गई थी और उस ट्रेन का जो नाम था वो था ब्लैक ब्यूटी। अगर बाई चांस कभी पूछ लिया जाता है कि उत्तर प्रदेश में सबसे पहले ट्रेन कहाँ चली, तो उत्तर प्रदेश में सबसे पहले जो ट्रेन चली थी वो चली थी इलाहाबाद से कानपुर के बीच सबसे पहले ट्रेन चलाई गई थी उत्तर प्रदेश में, ठीक है। अगर भारत का पूछे तो मुंबई से थाने के बीच चली थी, उस ट्रेन का नाम ब्लैक ब्यूटी था, टोटल 34 किलोमीटर चलाई गई थी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? यहाँ पे कंप्यूटर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से नहीं है ये आपको बताने हैं। तो प्रिंटर जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट बताइए, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो उपभोक्ता अधिकार दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 15 मार्च को। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यहाँ पे 8 मार्च, तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है एंड 24 दिसंबर को जो है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है और यहाँ पे जो है 15 मार्च को उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, भारत के स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली संस्था कौन सी है?
फटाफट बताएं, भारत के स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली संस्था कौन सी है? तो वो संस्था है सेबी। ये भी क्वेश्चंस कई बार हो चुका है इस प्रैक्टिस सेट में, यानी कि अब मैं जो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवा रहा हूँ इसमें थोड़ा क्वेश्चन जो है रिपीटेड मिल रहे हैं, ठीक है, बार बार वही क्वेश्चंस हर प्रैक्टिस सेट में मिल जा रहे हैं, तो कोई गलत भी नहीं है, आपका रिवीजन भी हो जा रहा है, ठीक है, इससे याद भी हो जाएगा। अगर आप लोग किसी भी क्वेश्चन को तीन बार अच्छे से पढ़ लेते हैं तो वो क्वेश्चंस आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। हमास किस देश का आतंकवादी गुट है? फटाफट बताइए, हमास जो है ये एक गुट है, किस देश का आतंकवादी गुट है ये आपको बताना है। तो ये है इजराइल का। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्रायोलाइट किस धातु का प्रमुख अयस्क है? क्रायोलाइट किस धातु का प्रमुख अयस्क है ये आपको बताना है। तो क्रायोलाइट जो है एल्युमिनियम धातु का प्रमुख अयस्क है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया था? तो ये बनाया गया था उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सरकार की निम्न प्रणालियों में से किसमें द्विशासन पद्धति एक अनिवार्य लक्षण है? उस प्रणाली का नाम बताएं तो वो प्रणाली है आपकी संघीय प्रणाली। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, मशहूर झील मानसरोवर कहाँ स्थित है? ये भी क्वेश्चन तीन बार आज हो जाएगा आपका। आई होप कि ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल से याद हो गया होगा। तो मानसरोवर कहाँ पे स्थित है? तिब्बत में। बट आपको तिब्बत ऑप्शन नहीं दिखा होगा, जो पहले करवाया था उसमें आपको चीन दिखा होगा, तो ठीक है, अगर तिब्बत ना हो तो चीन में आपको टिक कर देना है, अगर चीन ना हो तो तिब्बत हो तो तिब्बत पे हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। शिलालेखों में किस राजा को देवा नामपिया पीदशी देवताओं का प्रिय कहा गया है? उस राजा का नाम बताएं। तो वो राजा है अशोक। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपको 2021 में B.Ed entrance exam देना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। समाजवाद क्या प्राप्त करने में सफल रहता है? समाजवाद जो है क्या प्राप्त करने में सफल रहता है? कमेंट बॉक्स में फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो समाजवाद जो प्राप्त करने में सफल रहता है वो रहता है कि समाज में आय का समान वितरण, इसी में जो है सफल रहता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। एकाधिकारी किसके आधार पर मूल्य विभेदन का आश्रय लेता है? किसके आधार पर? तो ये लेते हैं मांग लोच के आधार पर, ठीक है, मूल्य विभेदन का आश्रय लेते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, आर्थिक आयोजना का एक अनिवार्य अभिलक्षण है। आर्थिक आयोजना एक अनिवार्य अभिलक्षण है किसका? तो ये है समाजवादी अर्थव्यवस्था का। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, एच why we कार्यक्रम को भारत में डॉट डॉट भी कहा जाता है, और क्या कहा जाता है एच why we कार्यक्रम को?
तो इसे कहा जाता है नवकृषि नीति। ठीक है, एच why we कार्यक्रम को भारत में जो कहा जाता है वो कहा जाता है नवकृषि नीति। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष में अपनाई गई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जो अपनाई गई थी, अपनाई गई थी 2001 में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मत पत्रों को सबसे पहले प्रयोग किया गया था कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, प्राचीन यूनान में, इंग्लैंड में। तो सबसे पहले इसका जो प्रयोग किया गया था वो प्रयोग किया गया था प्राचीन यूनान में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। राष्ट्रीय बाढ़ आयोग आरबीए जिसे बोलते हैं, तो ये किससे संबंधित है आपको बताना है। आरबीए किससे संबंधित है? तो आरबीए जो संबंधित है बाढ़ से संबंधित है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, मानव जातियों के वर्गीकरण के लिए निम्न में से किस कटौती का प्रयोग नहीं किया जाता है? मानव जातियों के वर्गीकरण के लिए निम्न में से किस कसौटी का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो वो कसौटी है कान। कान का जो है प्रयोग नहीं किया जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये 77 वाले में आप लोग सबसे पहले इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा और इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। और ये क्वेश्चन मैं करवाया भी हूँ ज्योग्राफी की क्लास में कि रेलवे डिब्बों का निर्माण कहाँ किया जाता है। अगर आप लोग जितना मैं नोट्स में करवाया हूँ उसे याद कर लिए होंगे तो आपसे क्वेश्चंस गलत नहीं हो रहा होगा। तो रेलवे डिब्बों का जो निर्माण किया जाता है वो किया जाता है पेराम्बुर में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, और यहाँ पे वाराणसी में जो है डीजल इंजन का निर्माण किया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न में से किसको शक्तिशाली नोबलों के एक समूह चिहाल गने के विनाश का श्रेय दिया गया था? तो वो थे बलबन। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अंग्रेज शासक चार्ल्स द्वितीय को किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए बंबई दहेज में दिया गया था? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो पुर्तगाल की राजकुमारी से विवाह करने के लिए बंबई दहेज में दिया गया था। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, भारत की राजकोषीय नीति में निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य शामिल नहीं है? तो भारत की राजकोषीय नीति में जो उद्देश्य शामिल नहीं है वो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का विनियमन। ये जो है शामिल नहीं है भारत की राष्ट्रीय कोषीय नीति में। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सेंट्रल बैंक के परिणाम परिणात्मक उधार नियंत्रण उपाय में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? तो इसमें शामिल नहीं है नैतिक दबाव। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। राष्ट्रीय आय निकालने के लिए एनएनपी में में से निम्नलिखित में से क्या घटाया जाता है ये आपको बताना है।
एनएनपी में से निम्नलिखित में से क्या घटाया जाता है? तो एनएनपी में से जो घटाया जाता है वो घटाया जाता है अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सिंपल सा क्वेश्चन है। तो स्वतंत्र भारत की जो पहली महिला राज्यपाल थी वो थी श्रीमती सरोजिनी नायडू। अगर मुख्यमंत्री का पूछ लिया है तो श्रीमती सुचेता कृपलानी जो है सबसे पहले मुख्यमंत्री थी, जो कि उत्तर प्रदेश की ही बनी थी, ठीक है। निम्नलिखित में से स्थायी संस्था कौन सी नहीं है? तो इसमें स्थायी संस्था आपकी नहीं है परिवार, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। मनोवैज्ञानिक के यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। निम्नलिखित में से क्या स्वतंत्रता और स्वाधीनता में बाधक है? तो स्वतंत्रता और स्वाधीनता में जो बाधक है वो है विकेंद्रीकरण, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। निम्नलिखित में से सही जोड़ा कौन सा है? सही जोड़ा आपको छांटना है, इनमें से कौन सा है? ऑप्शन सी वाला आपका सही जोड़ा है, बाकी सही जोड़े नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न, बाल गंगाधर तिलक किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? हालांकि ये क्वेश्चन पूछा नहीं जाता, जो राजनीतिक गुरु वाला जो पूछा जाता है वो महात्मा गांधी वाला ज़्यादा पूछा जाता है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु किसे कहते हैं, तो गोपाल कृष्ण गोखले जी को है महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कहे जाते हैं। और यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक अपना राजनीतिक गुरु किसे कहते थे? तो ये कहते थे स्वामी विवेकानंद जी को। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। किस बाजार संरचना में बाजार की मांग वक्र का प्रतिनिधित्व फर्म की मांग द्वारा होता है? तो ये होता है अल्पाधिकार फर्म के मांग वक्र द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, मिली जुली खेती में से क्या तात्पर्य है? तो मिली जुली खेती से जो तात्पर्य है वो क्या है? पशुपालन और कृषि करना जो है मिली जुली खेती से तात्पर्य रखता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग के कार्यक्षेत्र में नहीं आता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आप लोग इंपॉर्टेंट जरूर से जरूर लिख लीजिएगा। निर्वाचन आयोग के कार्यक्षेत्र में कौन सा नहीं आता है? तो भारत के प्रधानमंत्री का चुनाव कराना जो है निर्वाचन आयोग के कार्यक्षेत्र में नहीं आता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा संसद से संबंधित नहीं है? तो बर्खास्त करना संसद से संबंधित नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। किस कारण से मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति था?
तो मोहम्मद बिन तुगलक असफल व्यक्ति इसलिए थे, एक कारण था कि वह व्यवहारिक राजनेता नहीं था, इसीलिए जो है वह असफल व्यक्ति थे। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Drafting of lamps किसने आरंभ किया था? ड्रॉफ्टिंग ऑफ लैम्प्स किसने आरंभ किया था, ये आपको बताने हैं। तो इसको जो है आरंभ किए थे ड्रॉफ्टिंग ऑफ लैम्प्स को लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। निम्नलिखित व्यक्ति और घटना का सही मेल बताइए। सही मेल आपको इसमें बताना है, कौन सा सही मेल है। 94 का क्वेश्चन का राइट आंसर बताने का प्रयास करें। सुल्तान महमूद सोमनाथ की लूटपाट की थी। बाकी आपका ये मोहम्मद गौरी सिंध विजय नहीं प्राप्त की थी, अलाउद्दीन खिलजी बंगाल में विद्रोह नहीं किए थे, मोहम्मद बिन तुगलक चंगेज खान की चढ़ाई नहीं की थी। तो केवल आपका जो है फर्स्ट वाला सही मेल है, ऑप्शन जो है ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये वाला, केवल एक वाला, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, किस मुगल सम्राट ने सर्वप्रथम मराठों को उमरा वर्ग में सम्मिलित किया था? उस मुगल सम्राट का नाम बताएं जिसने सर्वप्रथम मराठों को उमरा वर्ग में सम्मिलित किया था। तो वो थे मुगल सम्राट औरंगजेब। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आयकर कौन लगाता है? तो आयकर कौन लगाते हैं? केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, विश्व की सबसे पुरानी संसद किस देश में है? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है। तो विश्व की सबसे पुरानी संसद किस देश की है? तो उस देश का नाम है ब्रिटेन। ब्रिटेन देश की संसद सबसे पुरानी है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करने वाली सत्ता कौन सी है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करने वाली जो सत्ता है वो है राष्ट्रपति। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अंग्रेजों के खिलाफ भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी ने कब चलाया था? अभी बताया हूँ स्टार्टिंग में, 1942, 9 अगस्त 1942 को जो है चलाए थे, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज के प्रैक्टिस सेट में पहला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट मिला और लास्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट मिल रहा है हमें। और आज के प्रैक्टिस सेट में कम से कम 50 में 30 ऐसे प्रश्न हैं जो बार-बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। मैं यही नहीं कह रहा हूं कि यही एग्जाम में आपका छप के आ जाएगा, बट हाँ ये कहता हूं कि यही सारे क्वेश्चंस एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो बिल्कुल आपको इन प्रश्नों को नहीं छोड़ना है, बिल्कुल घोल के पी जाना है ताकि एग्जाम में ये प्रश्न आपको दिखें तो गलत नहीं होना चाहिए। प्रश्न ये है, तृतीय पानीपत युद्ध में मराठों से पराजित हुए थे।
तो मराठों से जो पराजित हुए थे वो हुए थे अफगान। और ये जो तृतीय पानीपत का युद्ध हुआ था कब हुआ था? 1761 में, ठीक है। और पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। और पानीपत का जो द्वितीय युद्ध हुआ था वो हुआ था 1556 में, अकबर और हेमू के बीच हुआ था, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे कला वर्ग के टॉप 50 क्वेश्चंस। और भी अगर आपको कला वर्ग की प्रैक्टिस सेट की वीडियोज देखनी है, जीके की प्रैक्टिस सेट की वीडियोज देखनी है, हिंदी लैंग्वेज की, विज्ञान की, किसी भी पेपर्स की प्रैक्टिस सेट की वीडियोस देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसकी यहाँ पे देख सकते हैं मैं आंसर की भी लगा दिया हूँ, तो आप लोग पीडीएफ को अच्छे से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बावजूद अगर आपके मन में बीएड से रिलेटेड कुछ डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। अगर उसमें आपको सही से रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो आप लोग whatsapp, Instagram कहीं पे भी मैसेज कर सकते हैं। whatsapp नंबर मेरा है 7905632533। थोड़ा लेट में मैसेज रिप्लाई मिलेगा, बट आपको घबराना नहीं है, मैसेज आपको ज़रूर रिप्लाई मिलेगा। इसलिए लेट में मिलता है क्योंकि मैं whatsapp पे ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता हूँ। अगर आपको तुरंत रिप्लाई मिलना है, लेना है तो आप Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram अगर आप लोग यूज करते हैं तो Instagram पे फॉलो करके वहाँ पे आप लोग कुछ भी क्वेरी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज का टारगेट पूरा कर दीजिएगा, 200 प्लस लाइक आपको करना है। और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Thank you.